प्रिय विद्यार्थियों, बड़े हर्ष की बात है कि प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के पाठ्यक्रम में नए विषय के रूप में आनंदम विषय जोड़ा गया है। हालाँकि यह विषय न होकर एक आत्मविश्लेषण का माध्यम है, जो यह समझाता है कि हम अपने आप को स्वयं से एवं समाज से कैसे जोड़ सकते हैं। समाज के विषय के संदर्भ में बात करने से पहले हमें समाज की प्रथम इकाई अर्थात परिवार के चिंतन के बारे में चिंतन करना होगा। आज का जो मेरा टॉपिक है, परिवार समाज की प्रथम इकाई, वो इसीलिए चुना है क्योंकि हमने देखा कि इस वर्ष पूरे विश्व के लिए यह चुनौतीपूर्ण वर्ष रहा है, परंतु इतनी नकारात्मकता के बीच भी एक सकारात्मक बिंदु यह रहा कि इसमें हमें अपने परिवार के साथ पुनः जोड़ा, परिवार परिजनों के साथ रहने का मौका दिया, जिससे हमने एक दूसरे का सहयोग, प्रेम, सौहार्द का वातावरण महसूस किया। इतनी कठिन परिस्थितियों में जूझते हुए भी परिवार के सानिध्य से ही इतना सब हो पाया कि हम इन परिस्थितियों में खरी खरी उतर सके। इन परिस्थितियों में ही मनुष्य ने यह जाना कि किस प्रकार माता-पिता, बुजुर्गों एवं बच्चों का एक दूसरे को सहयोग, प्रेम और आदर मिलने से ही असली आनंद की अनुभूति होती है। जब हम देखते हैं कि माता-पिता एक दूसरे को हर कदम पर सहयोग करते हैं या भाई-बहन एक दूसरे से प्रेम, मित्रता एवं भेदभावहीन व्यवहार करते हैं एवं बुजुर्गों की सेवा व देखभाल पूरा परिवार जब मिलजुल कर करता है तो किस प्रकार हम आनंद महसूस करते हैं। यानी आनंद आत्मा को शीतलता प्रदान करना एवं एक सुकून का एहसास देना होता है। इंसान समाज में जो भी करता है या करने लायक बनता है, वह उसके परिवार में दी गई सीख एवं संस्कार पर ही निर्भर करता है। अतः परिवार में हम देखते हैं कि किस प्रकार माँ-बाप स्वयं को भुलाकर बच्चों पर सब कुछ न्यौछावर करने के लिए करते हैं एवं इसी से आनंद की अनुभूति महसूस करते हैं। हमने देखा कि किस प्रकार लोगों ने काम के सिलसिले में जो परिवार से दूर गए हुए थे लोग, इस इन मुश्किल घड़ी में कोरोना काल में लोगों ने सिर्फ अपने परिवार के पास आना ही सबसे महत्वपूर्ण समझा और इन मुश्किल घड़ी में उनकी हर संभव यही कोशिश थी कि वे परिवार के पास लौट लौट सकें।
वहीं कुछ घटनाओं ने हमें खिन्नता भी दी, जैसे इतनी विपरीत परिस्थितियों ने उन्हें आत्महत्या तक करने के लिए मजबूर कर दिया। अतः यही समझ आता है कि परिवार का प्यार एवं सानिध्य ही हमें सकारात्मक रख रख सकता है एवं हर मुश्किल में हर मुश्किल परिस्थिति में से उबरने में हमें सहयोग करता है। इस विषय आनंदम के माध्यम से हमें आत्म स्वनिरीक्षण या आत्मनिरीक्षण का मौका मिलता है कि हम अपनी कमियों को पहचानें एवं उनको सुधार कर परिवार एवं समाज को सहयोग देने में सक्षम हो सकें। अतः सभी विद्यार्थियों से मेरा अनुरोध है कि वह स्वयं मंथन एवं स्वयं चिंतन कर यह जानें कि उन्हें किन कार्यों से आनंद प्राप्त होता है, आनंद की अनुभूति होती है और उन्हीं कार्यों को वो अपने जीवन में अपनाने का, अधिक से अधिक अपनाने का प्रयत्न करें।